Hi everyone, welcome back to my channel. तो आप सभी का सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोग मेरी वीडियोस को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो। cake के डेकोरेशन को लेके मैं बहुत सारी नई चीज़ें, टिप्स, ट्रिक आपको वीडियोस में बताते रहती हूँ, आपको वो भी बहुत ज़्यादा पसंद आ रही हैं। तो आज आपकी demand पे मैं लेकर आई हूँ whipped cream कैसे बनाते हैं घर पे। आप सभी के बहुत सारे comment arahe थे whipped cream ko लेके, मैम whipped cream की recipe डालिए, whipped cream कैसे बनाते हैं, हमें भी cake बनाना है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ whipped cream घर में कैसे बनाते हैं, उसकी वीडियो आप पूरी एंड तक देखिएगा। इसमें कुछ मैं टिप्स ट्रिक भी बता दूंगी आपको कि परफेक्ट whipped cream कैसे बनेगी। कुछ कुछ के कमेंट्स आते हैं कि वो whipped cream बनाते हैं लेकिन whipped cream उनकी पतली हो जाती है, क्यों हो जाती है, ये भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरे पास है tropolite whipped cream है, वन के जी की है ये, वन के जी का डब्बा आता है, वन के जी से कम नहीं आता है, एक किलो का है टोटल। और यहाँ पे आप प्राइस भी देख सकते हो, टू थर्टी फाइव का बॉक्स है, इस पे एम आर पी लिखी हुई है। शॉप वाले पे जाओगे तो आपको एम आर पी के अकॉर्डिंग ही, अगर आप एक डब्बा ले रहे हो तो ये एम आर पी पे ही देगा, अगर बहुत सारा ले रहे हो तो शायद आपको कुछ कम कर दे, या फिर आप होलसेल वाले से ले सकते हो, वो बिल्कुल आपको कम करके ही देगा प्राइस जो देना होता है। और यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टील का ही बर्तन हमेशा यूज़ करें whipped cream बनाने के लिए, क्योंकि स्टील के बर्तन में whipped cream काफ़ी देर तक ठंडी रहती है। तो यहाँ पे मैंने दो कप निकाल दिया है क्योंकि मेरा cake आज थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है, तो उसके लिए मैं आज ये whipped cream बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी और एक्स्ट्रा डाल दी है। उसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है बीटर, ये स्पेशल whipped cream बीट करने के लिए ही आता है। तो यहाँ पे नंबर्स लिखे हुए हैं one two three four five इसमें लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर पे चलाएंगे। सबसे पहले आपको स्पीड रखनी है फर्स्ट, उसके बाद हम बाद में ज़्यादा स्पीड रखेंगे। तो सबसे पहले मैं थोड़ा कैमरे में आपको अच्छे से एडजस्ट करके दिखा देती हूँ, तो जिससे पूरी तरीके से आपको दिखाई दे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छे से इसको सर्कल सर्कल राउंड राउंड करके आपको घुमाना है, एक ही डायरेक्शन में आपको घुमाना है, बार बार डायरेक्शन उसकी चेंज नहीं करनी है। आपको राउंड राउंड ऐसे करके घुमाना है जिससे आपकी जो क्रीम है जल्दी से अच्छे से व्हिप हो जाएगी। क्योंकि अभी ठंडी का वेदर है तो ठंडी में आपको बर्तन के नीचे आइस रखने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर इस टेक्निक से आप अपनी whipped cream बनाते हो तो आपको गर्मियों में भी आपको बर्तन के नीचे आइस रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। whipped cream बिल्कुल पतली नहीं होगी, लेकिन whipped cream हमेशा एकदम ठंडी लेना है आपको, और आइस जमी हुई whipped cream बिल्कुल मत लेना। अगर आप आइस जमी हुई whipped cream अगर लेते हो तो उसमें जल्दी से बबल्स आ जाएंगे और whipped cream थोड़ी सी पतली भी हो जाएगी। और बट आपको जो लेना है फ्रीज़र से बाहर निकालना है एक घंटे के लिए और बिल्कुल लिक्विड हो जाए तब जाके आपको अपनी whipped cream बनाना स्टार्ट करनी है। जैसे आप यहाँ देख सकते हो किस कंसिस्टेंसी की मैंने यहाँ पे ली थी whipped cream.
और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे हम किस तरीके से घुमा रहे हैं उसको। और यहाँ पे मैंने स्पीड को भी एक चेंज किया है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ी सी गाड़ी हो गई है। उसके बाद यहाँ पे मैंने सेकंड स्पीड पर रखा है इसको। सेकंड स्पीड पे रखने के बाद थोड़ी सी गाड़ी और हो जाएगी तो हम इसको रखेंगे थर्ड या फोर्थ पर रखेंगे, उसके बाद हम थोड़ा सा हाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से मैं यहाँ पे बना रही हूँ। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बर्तन थोड़ा ठंडा होना चाहिए, या फिर अगर आपकी क्रीम या वेदर ज़्यादा गर्म है तो आप बर्तन को पहले फ्रिज में दस मिनट के लिए रख दें, उसके बाद उसके अंदर whipped cream डालें तो थोड़ी देर तक आपकी whipped cream और अच्छे से ठंडी रहेगी। या फिर अगर आपकी whipped cream बाहर रखी हुई है और गर्म हो गई है तो उसको थोड़ा सा फ्रिज में रखें, फिर वापस आप उसको यूज़ करें व्हिप करने के लिए, तो आपकी क्रीम बिल्कुल पतली नहीं होगी और परफेक्ट बनेगी बिल्कुल। और बिल्कुल भी आपकी जो क्रीम है, और क्रीम की क्वांटिटी आप हमेशा थोड़ी सी ज़्यादा रखें, एकदम कम रखोगे तो whipped cream जल्दी से गर्म हो जाएगी, क्योंकि बीटर चलता है वो गर्म हवा भी छोड़ता है, इस वजह से क्रीम जल्दी पतली हो जाती है।
इसलिए आपको क्रीम की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है, आप होम बेकर नहीं हो, आप घर के लिए ही cake बनाना चाहते हो, तो अब आप हैंड बीटर से आप whipped cream को बना सकते हो, जिससे हम दही फेंटते हैं उसी से। और अगर आप अकेले बनाओगे तो आपका हाथ, शोल्डर दुखने लगेगा, इसलिए आप बारी बारी से किसी भी फैमिली मेम्बर को व्हिप करने के लिए दे दीजिए। अच्छे से आपकी क्रीम बन के रेडी हो जाएगी और आप अपने घर के लिए भी cake बना सकते हो। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो हमारी जो क्रीम है वो अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो इस पॉइंट पे मशीन की स्पीड को हम हाई कर लेंगे, जिससे हमारी क्रीम मेल्ट नहीं होगी और उसकी स्पीड को कम नहीं करना है। कंटिन्यू आपको हाई स्पीड पर ही करना है जब तक अच्छे से क्रीम व्हिप नहीं हो जाती।
अगर आज की वीडियो में अगर आपको टिप्स ट्रिक अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएँ कि आज की whipped cream की वीडियो आपको पसंद आई कि नहीं आई। इससे मुझे पता चलता है कि आप मेरी वीडियोस को पसंद कर रहे हो और आगे की वीडियोस में आपके साथ मैं शेयर करूँगी। बहुत सारी रेसिपी भी आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ मैं। तो आप यहाँ देख सकते हो हमारी whipped cream परफेक्ट बन के रेडी हो गई है और बिल्कुल भी पतली नहीं है। इस तरीके की whipped cream आप घर पर बना सकते हो बहुत ही आसानी से। और हमेशा जब भी whipped cream बनाते हो उसके बाद आपको हमेशा बर्तन को उल्टा करके देख लेना है। इस तरीके से मैं कितना भी तेज़ अगर हिला लूँ तो भी ये whipped cream नीचे नहीं गिरेगी बिल्कुल भी, यानी कि ये whipped cream बिल्कुल परफेक्ट बनी हुई है। और आप यहाँ देख सकते हो पीक्स भी बहुत अच्छे आए हैं इसमें, आप यहाँ देख सकते हो बिल्कुल बहुत परफेक्ट बनी है हमारी whipped cream. तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो हमारी जो whipped cream है बहुत अच्छे से बन गई है। क्या आपकी whipped cream ऐसी नहीं बनती है तो आप इस टेक्निक से whipped cream, whipped cream बनाइए, बिल्कुल भी कुछ नहीं होगा। और बीच में मैंने स्पैचुला डाल दिया है, वो भी नहीं हिल रहा है, इसका मतलब हमारी whipped cream बिल्कुल परफेक्ट बनी है।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत ही ईजी है, आप घर में बना सकते हो, इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बॉक्स लाना है, ओपन करना है, विप करना है और अपनी cake के ऊपर लगा देना है।
whipped cream आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके आसपास की शॉप में मिल जाए। सारे whipped cream एक जैसे होते हैं, पैकिंग अलग होती है और थोड़ा प्रीमियम क्वालिटी, हाई क्वालिटी की भी आती है। तो आज की वीडियो कैसी लगी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching.